Hello children, I am Ravindra Kumar and I am going to explain you the lesson 5 of your textbook and the topic is my family. Now you can see here meaning of a family. A group of people who are related to each other and live together make a family. अर्थात लोगों का एक समूह होता है जो एक दूसरे से संबंधित होते हैं तथा साथ-साथ रहते हैं, परिवार बनाते हैं। अब है टाइप्स ऑफ फैमिलीज, परिवारों के प्रकार। Some families are big while some are small. कुछ परिवार बड़े होते हैं जबकि कुछ छोटे होते हैं। A family in which father, mother and children live together is called a small family. एक ऐसा परिवार जिसमें पिताजी, माँ और बच्चे साथ-साथ रहे, एक छोटा परिवार या स्मॉल फैमिली कहलाता है। अब है a family in which grandfather, grandmother, mother, father, uncles, aunts and cousins live together is called a big family. एक ऐसा परिवार जिसमें पिताजी, माताजी, सॉरी, दादा, दादी, माँ, पापा, चाचा, चाची और उनके बच्चे अगर साथ-साथ रहते हो तो वो एक बिग फैमिली कहलाता है। उसके बाद यहाँ देखिए, do you know there are many single parent families. In such families either the mother or the father looks after the children. बहुत सारे सिंगल पेरेंट फैमिलीज होते हैं। ऐसे परिवारों में या तो माँ या पिताजी बच्चों का देखभाल करते हैं। उसके बाद यहाँ आइए, यहाँ आपको अपने पिताजी की तस्वीर लगानी है और उनका नाम यहाँ पे लिखना है। उसके बाद आप उन्हें जो पापा या डैडी बुलाते हो तो उन उस बात को यहाँ लिखना है। उसके बाद है, अगर आपको अपने पापा के साथ खेलना पसंद है या पढ़ना पसंद है तो आप यहाँ लिखोगे I love to play with him, I love to read, read with him. इस तरह से आपको यहाँ लिखना है। नेक्स्ट है, आप यहाँ आइए, अब यहाँ पे अपनी मम्मी की तस्वीर लगाइएगा और वहाँ पे अपनी मम्मी का नाम मिसेज करके लिखिएगा, जैसे एम आर एस और ये पॉइंट। इस तरह से आप अपनी मम्मी का नाम लिखिएगा और आप उसे जैसे मम्मा, मम्मी, माँ या अम्मी कह के बुलाते हो तो आप वहाँ पे इस तरह से यहाँ लिखिएगा। उसके बाद है, अगर आपको मम्मी के साथ खाना बनाना अच्छा लगता है, खेलना अच्छा लगता है तो आप यहाँ पे लिखोगे। अब है यहाँ एक क्वेश्चन भी है, circle the number of members in your family, अर्थात आपके परिवार में जितना सदस्य है उसकी जो संख्या है उसको आपको सर्किल करना है। उसके बाद है in what type of family do you live, यानी आप एक स्मॉल फैमिली में रहते हो तो स्मॉल फैमिली लिखना है, अगर आप बड़े यानी बिग फैमिली में रहते हो तो बिग फैमिली लिखना है। अब आते हैं रोल्स ऑफ फैमिली मेंबर्स, परिवार में सदस्य का भूमिका क्या होती है। अब है father earns money to support the family, पिताजी पैसे कमाते हैं परिवार को सपोर्ट करने के लिए। He also helps children with studies, वह बच्चों के साथ पढ़ने में भी मदद करते हैं। He helps mother with the work at home too, माँ के साथ घर पर काम करने में भी अपना हाथ वह बटाते हैं। अब यहाँ देखिए, mother looks after the house, माँ घर की देखभाल करती है। She also earns money to support the family, वह भी पैसे कमाती है, रुपया पैसे कमाती है ताकि परिवार का सपोर्ट कर सके। She look she cooks delicious food for the family, वह स्वादिष्ट भोजन परिवार के लिए पकाती है। अब यहाँ देखिए, the father of our mother और father is called our grandfather, यानी आपके मम्मी के पिता या आपके पिता के पिता आपके दादाजी कहलाते हैं।
उसके बाद है grandfather is the oldest member of the family. दादाजी जो होते हैं वो परिवार के सबसे उम्र दराज व्यक्ति होते हैं, सबसे बड़े सदस्य होते हैं। He loves to take me out for walk, अर्थात वह आपको घुमाने के लिए, बाहर ले जाने के लिए, घुमाने फिराने के लिए ले जाते हैं, जिससे आप उनको बहुत प्यार करते हैं, प्यार देते हैं। उसके बाद यहाँ आइए, the mother of our mother और father is called our grandmother. Grandmother tells us stories. आपकी मम्मी की माँ या आपके पिताजी की माँ ग्रैंड ग्रैंड मदर कहलाती है और ग्रैंड मदर आपको कहानियाँ सुनाया करती हैं। Our brothers and sisters are called our siblings, अर्थात आपके भाई या बहन आपके सिबलिंग कहलाते हैं। They play with us, वे आपके साथ खेलते भी हैं या वे हमारे साथ खेलते भी हैं। फिर से एक बार यहाँ समझ लीजिए, our brothers and sisters are called our siblings. हमारे जो भाई और बहनें होती हैं वो हमारे सिबलिंग कहलाते हैं, वे हमारे साथ खेलते हैं। यही इसका मतलब हुआ। अब आइए गोल्डन रूल्स पर। We must obey our parents, हमें हमारे माता पिता की आदेश को मानना चाहिए, वो जो कुछ भी कहे उसे मानना चाहिए। नेक्स्ट है टू नंबर में, we must help our mother to keep the house clean. जब हमारी माँ घर की साफ सफाई करे तो उसमें आप अपना हाथ ज़रूर बटाइए। वी मस्ट, थ्री नंबर में देखिए, we must share work at home, घर पर काम करने में हाथ बटाइए, थोड़ा बहुत काम आप भी करिए। उसके बाद है फोर नंबर में, We should always respect our elders. हमें हमेशा अपने से बड़ों का आदर सम्मान करनी चाहिए। नेक्स्ट है फाइव नंबर में, we must take permission of adults in the family before going out somewhere. आप जब कभी भी घर से बाहर जाओ तो अपने से बड़े सदस्य को ज़रूर बता के जाओ या उनसे परमिशन लेकर के ही आप बाहर जाओ, ताकि परिवार में कोई परेशान ना हो कि आप कहाँ चले गए हैं। ये हमारे परिवार में रहने की गोल्डन रूल्स है, खास करके ये रूल्स बच्चों के लिए है। आज के लिए बस इतना ही। That's all, thank you.